आज़्मान हो रहे हैं तो सुपिरी सुप्कार मैं ना रा बलना है जी राज़्मान सद्गुरो तेरा ही राज़्मान अज़्मान सद्गुरो तेरा ही रास्रा सद्गुरो जी की प्यारी साचंह जी सभी प्रेमप्रो की इसी प्रकार अपने अपनी जिगायपर बैठे रहें किसी ने भी खड़े नहीं होना आपस में बादचीत नहीं करनी बहुत ही फ्रेम से आप जूम मीटिंग के तहट जुड़े हुए हैं और पुजया गुरू जी के यूट्यूब चैनल सेंट MSG के तहट भी आप सचंग के साथ जुड़े हुए हैं इसी प्रकार जुड़े रहें और पुजया गुरू जी के यूट्यूब चैनल सेंट MSG का जो लिंक है आगे की आगे शेर भी करते रहें ये भी आपके एक सेवा बनती हैं तो सभी इसी प्रकार जुड़े रहें किसी ने भी आपस में बादचीत नहीं करनी अपने ध्यान को एकागर करते हुए पुरी शर्धा के साथ अब आपने पुजया गुरू जी के अनमौल वतनों को सरवन करना है धान अन्सत गुरू तेरा ही आसना मालिकी साजिन वाजी प्यारी सासंग जीओ सबसे पहले जो सासंगत आई है कुछ बुराईयां छोड़ने आई है कुछ राम नाम के आशिक अल्ला वाही गुरुगाड खुदा अरब के आशिक राम नाम की चर्चा सुनने आई है तो आप सब का ससंग में पधारने का तेह दिल से बहुत बहुत स्वागत करते हैं गरी आएनु किशामधीद केते हैं आशिक अधेक वेलकम और सामने लाइब है और लाइब में कई जगा भी तो आतिशवाजी हो रही है महाराध है शायद तो वह दिखा रहे हैं सामने बिल्कुल मेलवर्न आस्ट्रेलिया में दिख रहा है कि वो आतिश वाजी कर रहे हैं जी तो आप इस सक्रीन पे देख सकते हैं वहां रात तो उनने अपना फैदा उठा लिया उस चीज का साइन जी मस्ताना जी महराज के अवतार महिने की खुशियां है पूरे वर्ड में वो मना ही रहें और सारी सासंगत इसको जानती अच्छे से बहुत आशिरवाद बच्चों आशिरवाद अपना बना तरीका है जो मालिक खुशियां दे आशिरवाद अब जी शुरू करते हैं यहां सासंगत बैठी है और बुराईयां चोड़ने आई इनशा चोड़ने आई उनसे बात करते हैं नाम जर्चागर हाटा कैमूर बिहार हाटा बिहार हाँ बिहार वालो करो बात बेटा बिहार क्या आवाज नहीं आ रही क्या बात प्रेड़ी रखा करो भाइज चलो आप त्यारी करो फिर मिलते हैं किर्शी उभुजमंडी सिमिति का मैदान धनोरा महरास्ट्रा धनोरा महरास्ट्रा हाँ जी धनोरा धनोरा वालो क्या बात सब जगे साइलेंट हैं आपकी अरंगोली जो बनाई है उसमें अच्छा दिखा रखा है ड्रग है और हमारी फोटो बना गया अपने तीर कमान श्याद शेर दिल की फोटो बना रखी आपने कि वो ड्रग पे निशाना साथ रहा है चलो जो भी चल गया काउन सा है कि दोनों में से कोई भी कोई नहीं आ रहा है चलो जी तीसरी जगा पहुंचते हैं आप त्यारी करो मिल जाए पहले बड़ा मिल रहा है क्या आपका नेट स्लो है करो कुछ अगला है जी हैपी मेरीज गार्डन नर्मदापूरम होशंगाबाद मध्या परदेश जी बेड़ा बहुत आशिरवाद बच्चों बहुत आशिरवाद आशिरवाद ये धनोरा है अछोंगाबाद सब्साइक गो अचिआ होड रहवाद बाड़त प्लाज जाहाए न को अगते हैं जी घरीजत जएमार्ड आशिरवाद जृच है एक बात करा दो बेटा कोई भी सांजी बात करा दो बेटा जी हाँ जी तरह गुरुजी हम लोग भारत वर्स को जहर मुक्त बनाने के लिए जैविक ख्यतिगी पर काम कर रहे हैं है बहुत अच्छी बात यदि आपका असिरबात मिल जाए और आपके ओगोश्णा हो जाए कि जैविक ख्यती और जहर मुक्त ख्यती के लिए थी हम लोग काम करें तो सायद पूरा राष्ट जहर मुक्त हो जाएगा और स्वास्त की दश्टी से पूरे संभून जगत में भारत वर्स विश्वगुरू बन जाएगा जी आप जो बात कह रहे हैं और डी शैदा आपने हमें ट्रैक्टर चलाते द किसान आते हैं सो इकड़ जगा बिल्कुल प्योर और गैनिक कर रखी है और वहां उनको ट्रेनिंग दी जाती है कि कैसे कौन कौन सी सपरे जैसे गौमूतर है या आग है निम की निमोडी है तिरफला है आमला है ऐसे बहुत सारी चीजों से वां सपरे बनाते हैं ताकि जो क कीट पतंगे सिरफ छोड़ जाएं पोदों को मरें कम मरते हैं लेकिन जो असलियत है कि हमें उससे बचावर वचाए दूसरे दिन तोड़के खाले आदमी को कुछ नहीं होता सबजी से तो इस तरह से हम वहां पूरा सौ एकड़ ऐसा बना रखा है जिस पे ये एक पूरे कि लुए यहान हमारा मिश्वा जिन जि जी बहुत आशिरवाद जि प्हगवान ताकत दे और आपकी उपधर के लिए देपte पूरा हो जाए लेकिन अछय handicap इस पे पूरा जोर लगा रखा है और आप लगे हैं तो बहूर्ण आपको वी ताकत है सब मिलके चले इस देश को जहर से और ये भी एक जहर है जो नशा है तो हर तरह का जहर खत्म हो जाए इस समाज से और सारा समाज स्वस्त रहे यही राम जी से प्रार्थना और सब के लिए आश्रवाद है जी जी बहुत स्वागत और अपने स्कूल के दिने बच्चे पढ़ते हैं प्रेंट्स बात करना जी बहुत है जी बहुत है आज तुरक्षित बना दिया है और प्रेंटे है तो बेटों का भी ख्याल करते हुए जी इसकूल को आगे बढ़ा दिया जाए जी बहुत यादा हमारे यहां पे बहुत यादर निश्य का वेफार भी चल रहे है छोटे बच्चे बहुत निशा कर रहा है तो बीदे जी बेटों पे भी बहुत बहुत किर्पा और अपनी दया मेर बनाके हमारे स्कूल को आगे बढ़ाए जी बीटा हमारे जैसे गुरु कुल होता है उसी तरज पे स्कूल बनते हैं और अगर लड़कों का अगर आपके बनाना हुआ तो अलग से बनेगा स्पेशली लड़कों का ही होगा क्योंकि को एड में आधकाल से ऐसा नहीं उस चीज को मान के चलते क्योंकि जो बेटियां होती थी उनको गुरु मां पढ़ाती थी और बेटों को गुरु जी जो गुरु कुल में होते थे वो पढ़ाया करते तो उसी के अकॉर्डिंग उसी तरज पे ये स्कूल है तो आप चाह रहे हो तो जुरूर जुम्मेवार नोट कर लेंगे और आप से मिलके बात करेंगे आप सबको बहुत आश्रा जुम्मेवार सारे सिवादार हमें नजर आई रहे हैं सबके हाजरी हमने लगाई दी सुब अगवान बहुत खुशियां दे और परशाद भी बन गया और बेटी अगर कोई बात करना चाहे तो बेटी भी बात कर सकती है कोई ठीक है बेटा बिलकुल ठीक है जी मनजूर बेटा जी आपको जनम महा की आपको बहुत बहुत बदाई हो आपको भी बहुत बदाईया माले खुशियां दे बेटा आप से दो बाते करना है बोलो अश्वाद बेटा अचिवाद आप चलके आए हैं सबको बहुत बहुत आशिरवाद माले बहुत खुशियां दे सारे सीवादार हमें नजर बेटे बेटी नजर आ रहे हैं हाथों में थालियां आर्ती की हैं और मंगल कलश भी आप लोगों ने लिए वे और ये कलाकृती आपने बनाई है बड़ा अच्छा लगा उसे देखके कि जिस भी बेटी ने बेटी ने बनाई है उनको भी बहुत आशिरवात बहुत सुंदर चितरन बनाया है बहुत आयो प्रिशा ले ले ना अराम से बैठके बेटा आशिरवात आगे है जी उनमें से कोई जागा क्या जी तो धनवरा महरास्ट्रा ने वो अन्टरनेट सो जाता है ना वो तो जागी रहें जी धनवरावालो बहुत आशिरवात बहुत बहुत आशिरवात सुन्दर सी आपने रंगोलियां बना रखी हैं कपड़े भी रख रखे हैं और सासंगत भी बहुत बैठी है जी और कुछ लिख भी रखा है आपने तो बहुत आशिरवात हांटर के पर ही कुछ लिखा होगा उस पर क्रोस के निशान तो बहुत आश्रवाद बच्चों बहुत आश्रवाद तो करो बात बेटा बात करो हाँ लगजी अपैसर पाइन जब आपर? जो भी हमारे बेटे बेटियां भाई बच्चे आये हैं सबको बहुत आश्रवाद बहुत बड़ी अबाद बहुत बड़ी अबाद राम आपकी जोड़ियां बरे खुशियों से और 97 के बाद पिटा जी आज आप पहली बार यहां पधारे हैं तो आपके स्वागत में देखो पुरा नगर आया है पिटा जी बेटा जी और पिटा जी अक्षे इंसा हैं दो लाइन सुनाना चाहते आपको पिटा जी जुरूर सुनाओ जी पिटा जी धन्दन सद्गुरू हर बेटा जी ढरतता जी पिटा जी पिता जी इनुरु अच्छाल होगा बेटा फिकर मत कर और पिटा जी यहां पे शवराप कड़ा UK चलन है पिटाजी रह्मत करें पिटा जी कि लोग पिटा जी जुरूर जी बेटा बहुत आशिरवाद मालिक सबको बहुत खुशियां दे बेटा जी और आप बेटियों की बात करा दो अगर कोई बेटी हमारी बात करना चाहती है दान दान सद्गुरू तेरा ही आसरा आशिवा बेटिया हाँ बेटा राम जी से प्रार्थना करें कि वो बेरोजगारी को दूर करें और किरपा करें जरूर करेंगे बोलो बेटा जी बेटा बहुत आशिवा बच्चो हाँ बेटा हाँ बेटा हाँ बेटा हाँ गाते बेटा हाँ गाते बेटा हाँ बाबा हाँ गाते बेटा हाँ बाबा हाँ बुख बंदे बाबा आज आलेग, आलेग मजे बाबा, सरी सत्तंगी मिलले आज, सत्तंगा ती शोबा वाडली सरी सत्तंगी मिलले आज, सरी सत्तंगी शोबा वाडली, आज आलेग, आलेग मजे बाबा, जी बेटा, बहुत आशिरवाद, हम आए और हमारी बेटियों के चेरे पर जो परसंता है, बेटों के चेरे पर और क्या चाहिए बेटा, आप लोग खुश हो गए, और आपकी खुशी चाहिए, और सारे समाज का भला चाहिए, बस यही बगवान से परार्थना है, परशाद बन गया, सब लोग लेना बहुत हिम्मत कर रहे हो, सारे सेवादर बेटे बेटियां, सो बगवान घरों में खुशियां दे, नई नई खुशियों से आपकी जोड हाटा कैमूर, बन गया मूद हाटा कर रहे हो, सारे बस बत दे रहे हो, सारे सहिए, मैरे घरए आये आपकी जोड अ आइक कर दो को, सोल dollar बगवान शनाम मूर दया दाब लोग जोड Самर नई चाहिए, जोरी हो दुशित हाटाय कान मूरिसान वाल रहे हाटाय मेरे हटाया हुता हुत मेरा असोड़ महीरा सोड़ अखर आया जी विड़ा बहुत आश्रा बच्छों बहुत आश्रवाद और यह पुरातन चीज आप दिखा रहे हैं इसे इदर उख्र तो मुस्ल कहते हैं बाकिया आपके नाम कुछ और होगा तो उससे वो दाने कूटना उसका आठा बनाना जों कूटना पुरातन चीजें हैं और इदर छाज बोलते हैं आपके कुछ और पतने क्या एटा या कुछ बोला था आपने स्वाश्रवाद बच्चो बहुत आश्रवाद बीटियों के हाथों में वो आरती की थालियां हैं गुवारे हैं बहुत ही सुंदर लग रहे हैं सारे बेटे बेटियां और बच्चो बात कर लो चक्की भी चल रही है हाँ बेटों की दरफ से बहले बात कर लो बच्चो आश्रा बेटा हाँ बेटा हाटा के नाम जर्जा घर में पहली बार आपका चर्ण तिकाने पार यहां के सारी साथ संगत की तरफ से नारा कबूल करो पिता जी जी आपकी रहमत से यहां पर करीब छे हजार आये थे लोग उसमें तीन हजार के लगभब नए जी उसे पिता जी बहुत बढ़िया बात आप सेवादारों को बहुत खुशियां दे बेटा आपकी सेवा का कमाल है और क्या पगड़ी बंदी लाल है राम जी भी करेंगे माला माल है आशिरवाद जी बेटा जी बेटा बस एक ही नारा हो वो ओम हरी लारा राम गोड़ खुदा वाहिगरू सबको प्यारा हो और सारे समाज में से नशाबार हो जाए ये मालिक से प्रार्थन है बेटा और आप लोग लगें जोर शोर से शाबाश सारे सेवादार मिलके पूरा जोर लगाना बेटा और ये जगा कितनी है आपकी नामचरचागर कितनी जगा है ये पिता जी अठारा टिसमिल में है भाई पिता जी अच्छा अच्छा जी बढ़िया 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 सारे सासंगत बैठी नजर आ रहें सबको बहुत आश्रा बच्चों तो मालिक बहुत खुशियां दे और जो आज नशा चोड़के गए बुराइयां चोड़के उनको फॉलो करना उनको साथ जोड़ना ताकि गुरुप बढ़ा हो और जल्दी नशा चूटे समाज का उन बच्चों को भी बहुत आश्रवाद जिन्होंने आज नशा चोड़ा बुराईयां चोड़ी और सेवदार तो बैठी है सासंगत उनको भी बहुत आश्रवार और जी बगवान इनको खुशियां दे बहुत सेवा करते हैं और बिहार के 45 मेंबर हैं सो शाबाश बेटा और आगे बढ़के और हिम्मत करो और समाज से नशा चोड़ाओ बेटा जी बगवान आपकी जोड़ियां सब की भरे खुशियों से वो सारे सेवादारों के लिए बच पिता जी बिहार कैमूर भभुवा जी बलाग भातां से बोल रही हूं जी पिता जी बोलने के हिम्मत बख्षना पिता जी धान धान सत्गरू तेरा ही आसरा आश्रा बेटा आश्रवाद हाँ पिता जी बहुत ही नाम लेए जी उत होते हैं बाई पिता जी मगर फिर जहां के तहां ही चले जाते हैं हुए। इसलिए वो डेफ्त मुहीम चलाई है पुतर कि सारे समाज से नशा दूर हो जाए और वो भजन भी हमने इसलिए बोला देशो जागो दुनिया के लोको जागो देश के लोको नशा जड से उखाड़ना है कि तो यही बजा है वो हम तो भजन से भी जोर लगा रहे हैं उसे जाओ और आप लोग लगे हैं और जो नशा चोड के जाते हैं उनको फॉलो करो बेटा 45 मेंबर आपके आए हुए हैं तो वो अगर चाहेंगे तो समय समय पर टीमें आ जाएंगी और आके आपको साथ देंगी ताकि उन नशा जिनोंने छोड़ा है वो तो छोड़े रखें और जो नए हैं उनको भी जोड़ा जाए तो आश्रव बेटा जुमिवर नोट कर लेंगे इसे बात को ये जगा है हाटा केमूर बिहार सासगंज साथ है क्या बेटा सासगंज सासा राम वो पास ही है क्या आसपास ही है क्या हाँ बेटा हाँ बेटा देखो आज कितना नशा छोड़ने लोग आए तो सासंगत बढ़री राम नाम के जितने भी लोग बढ़ेंगे उतना जल्दी ये नशा समाज से जाएगा तो सबको आश्रवाद बेटे बेटियों को बहुत आश्रवाद बहुत संदर रंगोली भी आपने बना रखी है और बैनर ले रखें बहुत संदर और ये बैनर अगर कैमरा मैं दिखा देगा नशादी करके तो पड़े भी जाएंगे 10M ब्यूज ऐसा कुछ लिख रखा बच्चों अरे भाई हम बैनर की बात कर रहे तो रंगोली पे आगया जब रंगोली की बात करेंगी तो यार पतंदर लिख रखा हां जी यह इनों लिखा 10M प्लस ब्यूज जागोद दुनिया दे लोगों उसके हो चुके हैं तो बहुत आश्रा बच्चों अच्छी बात है आई लव यू पापा ये भी लिख रहा है एक और जब मेरा बापू मेरे साथ है तो मुझे फर्क नहीं पड़ता कि कौन मेरे खिलाफ है अरे वाव बाई वाई लव यू है मैं जी बहुत अच्छा बेटा बहुत अच्छा नौजवान बच्चों आपने हिम्मत करनी सारों अच्छा बगाना है और डिजिटिल ये समस्या बलास्ट फास्ट हुआ अच्छा डिजिटिल फास्ट ये कुछ दिखनी रहा साथ से नौ डिजिटिल फास्ट गरिलू समस्या हुआ बलास्ट जी है ठीक है ठीक है आशिरवा बच्चो बहुत संदर लिख रहा है वो आगे और लिख रहा है पापा इधर बिहार वाल इसी के साथ आपके हां जी राइट में होगा शायद बिहार जल्दी आवना अपन प्य लुटावना हमारा हमें जी बाबु अरे वा बहुत अच्छा बेटा अब तो आगाए हैं तो जरूर बेटा अशिरवाद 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 तो मालिक खुश्यां दे परशाद ले लेना बच्चो परशाद ले लेना और हाँ जी ये भी सुंदर रंगोली और अगला है जी गौरी गार्डन अर्मोली संभल जूपी क कि वेंगे। कि वेंगे। अहा कि वेंगा... झाल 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 आश्रा पेटा आश्रवाद आश्रा पेटा जी जी विलुदाने कि आपने इसकी चाराना हो रही ए पिताजी इसी तरह से यूपी पिर हमत पर साहर रखना जी दन दन सत्वरू ते रहा जाने और पिताजी यह जो इसकोर के बच्चे आते हैं जिने नाम-दिलवाते हैं कभी कभी ने नाम याद नहीं तो पिटाजी एसा कुछ कीजिए कि कोई ऐसा इस्टेशन या बिलोखों में बन जाए जो कोई जिम्मेतार हो जाए जो कि उन्हें नाम कभी कभी या दिलवा दे करें या जी बटा आप लोग के पास इन सब के नाम होंगे और एक टीम स्पेशल चोड़ देंगे बेटा इधर जो नाम याद करवाने आती रहेगी लगातार और पिताजी यह जो संबल जिला में कुछ बिला कैसे हैं कम चल रहे हैं पिताजी उन पर रहमत रखना उसको भी आगए चल बढ़के शेवा करें और आगे चलें पिताजी चिन दोसी बिला के सं आपका दूसरा प्रोग्राम मना जा रहा है इसी समय आप बहुत वड़ी आपने पहर करी है संगत पर जी बेटा जी बेटा और आप जो जिन बलाकों का आप जिकर कर रहे हो बेटा तो आपके पास जो जुम्मेवार जो भी खड़े हैं या मैसेज करते हैं कौन कौन से बला आप लोग इतनी सिवा करते हो करोना टाइम में भी कुई कमेनी चोड़ी तो बगवान ताकत दे बाकी बोलो बेटा जो हम तमाज में हमारे पास जो हम जाते हैं गाओं को गेरा में तो बहुत चोटी चोटी बात पर लोग आत्मत्या कर ले रहे हैं किसी ने चोटी जी बात टी और था पिजित करने के लिए के लिए तयार हैं और वाप बेटे से Younggest! के पैसे देनेजी उर्मालि के लिए पढ़ना है तो अपने इसाब से पढ़ना है जोटी फ्रटी बातों पर नसे के लिए लोग पतनी की मार दे रहे हैं या मतलब बहुत से मतलब पिता जी आत्मत्य कर ले रहे हैं तो पिदा जी आप ने जो नसे का कैमपेंड चलाया इस तमें पिदा जी आप इसे और भी ज्यादा हाई स्पीड से चलावाने की किर्बा करें आपके साथ हम लोग और सभी लोग तो पराद फिता जी बिल्कुल आपके नाम की स्पीड इतनी गति से पड़गा है पीता जी बहुत ही ज्यादा पड़गा है जिससे यह प्राइब आत्मिस्वात आई लोगों के अंदर और जी चोटी बात पुरे देश की समस्या है बहुत जगों पे ऐसा हो रहा है लोग नशे से बरबाद हो रहे हैं बुरा हाल है और आप सारा समाज अगर हमारे साथ चलोगे तो लगता नहीं कि समाज में से ये गंदगी को अपा नहीं निकाल भेंगे तो नौजवान बच्चे भी हाथ कड़ा कर हैं और बगवान से प्रारतना आपको जोडियां बरे खुशियां दे आपको ताकत दे ताकि इस गंदगी भरे नशे को समाज से निकाल फैंके बहुत आश्रवाद हाथ नीचे कर लें बेटा नारा लगा के तो बहुत सेवादार भी हैं वहां बहुत साह संगत आई हुई ह हैं सो आश्रवाद बच्चों बहुत आश्रवाद माले खुशे दिया बीटिया कोई बात कर लो हां बीटिया बोलो बीटा इस बिल्कुल ठीक है बिटाजी आप बताओ अरे वा बेटा वा बेटा जी वा वा शाबाश जरूर बीटिया जरूर पूरा अश्रवाद है और हमने पीछे पहले टिफ्स भी दिये थे आप अमल करना बेटा बगवानने चात उसमें आपको और तरक्की मिलेगी और हिम्मत मिलेगी बेटा अश्रवाद अश्रवाद पूरा हिम्मत से आगे बढ़ना एम बनाके रखो और टेंशन पहले ना लो कि हमसे पता नहीं कुछ होगा कि नहीं होगा ये सोचना है कि हम कर दिखाएंगे बस आदा गिलास खाली नहीं आदा भरा है ये कहने का मतलब पॉजिटिव रहना है निशाना गोल्ड पर रखना बाकी राम जाने अपने होंसले बुलंद करके जाना जी अबड़ा अच्छा लगए बीटिया हमारी बीटी ये जीत के लाई बच्चे जीत के ला रहें शाबश शाबश बेटा बहुत खुशे है पूरा अश्रवाज बेटाएंगी जब मेरा फ्रीडवाद में इस पॉंसर शीप था बिताई तब मेरी इतनी प्रैक्सित नहीं सब्सक्राइब अबस और यह आवड़ा गेम भी हमारा एक गेम था उन गेमों में एक आवड़ा भी गेम था पूरा तपूरा पूरा पूरा आशीराओ पूरा पूरा आशीवाद मालिक करे द्यां में रहमत से नवाजे सारी बेट्या जितनी बी यहां खड़ी को आपको आशीरवाद और जितने भी लोग, सासंगताई, गनमाने लोग आएं हैं, आप सब को भी बहुत आशिरवाद, हमारी बच्चों को सब को आशिरवाद, तो परशाद बन गया बेटा जी, लंगर भोजन लेना, परशाद भी ले लेना, क्योंकि बहुत जगा प्रोग्राम है, हाँ जी, अशिरवाद बन गया, माले खुशिया जी, देया मेरे मसे नमाजे, जब को भाउत आशिरवाद, बच्चों, हमारी बेटे बेटिया सब नजर आ रहे हैं, तिरंगे लहर आए हैं, गुबारे लहरा हैं, हाथ लहरा हैं, फोटों के बैनर बना रखे हैं, हाँ ये भी सब संकत नजरारी कैमरा मेन हमें दिखा रहा है गुमा गुमा के आप पीछे तक नजरारी है विल बिल्दिंग जो है वहां तक खड़े है आप पीछे एक बिल्दिंग हटनुमा और ये चक्की चला रही है बिटिया हमारी वो पुरातन चीजें आप जब सभाल के रखे इसको तो और आगे है जी सागर गेस्ट हाओ संकरगड पर्याग राज यूपी जी बहुत अशिरवाद अजी बोलो बेटा अशिरवाद जी यहां जो पंडाल बनाया था पुरा ठाका ठक नाम का वरगा आपकी किर्पास है जी आपकी रहन दिकने ये बिल्कुल नया इलाका है सद्गुर दाता जी यहां ये इलाबाद में तंकरगड प्रयाग पढ़ता है पिदा जी यहां से रिवा एक सो तस किलो मिटर है जी स अधरी कारांग ये करताड़ समजे ये और धाले रंग हजार पिदाग एल्ग कहुंक्ड रंग है पिदाड़ आपके प्यार में आए है अब इंद्र सांड जी ये यह सत्तकुल दाता जी ये दो है डाइचा किलो मिटर पर और हैं सभी हाँ जी हाँ जी बलाओ हाँ बेटा अशिर्वाद हाँ बोलो इंदर सेंट जी बोलो जी बेटा हाँ बेटा हाँ बेटा कोई बाद नी बराग आ जाता है बोलो बूतर हाँ कर आ लाइनलां गुरु कर माध्या हम से आप जी ने च्हरामटाया आप नांगार्श क्ञाक स करें sprink हम नामचाम कि मुदना का जी बीड़ा आपने बोला नामचर्चागर का तो जुम्मेबार आपके पास आई हुए हैं उनको लिखा देना और यहां मैंजी एडम ब्लॉक से मिलके वहां पे लिए जरूर करेंगे विटा आपको भी बहुत आशिरवाद सारी सासंगत को और मालिक बहुत खुशियां बक्षे और नामचर्चागर का जैसे आपको बोला कि जुम्मेबार आपके आसपासी खड़े आजू बाजू आप उनसे मिल लेना बता देना और फिर वो आके यहां बता देंगे जुम्मेबार य नशा चड़ाओ के इंदर होता है जितनी भी बुराईयां चुडाने के लिए तो आज बहुत लोग आपने बोला कि बुराईयां चोड़ने आए नशा चोड़ने आए तो यह बड़ी खुशी की बात है बगवान ऐसे ही पूरे समाज में इसे नशे को उखाड़ फैंके य और सब को बगवान खुश्यों से नवाजे चोटे बच्चे नौजवान जितने भी सब नजर आ रहें सब को मालिक खुश्यां दे आशिरवाद तो हमारी बिटिया कोई बात करना चाहती हो बेटी वो बात कर सकती है हाँ बेटा बोलो हाँ जी हाँ बेटा आशिरवाद बिल्कुल ठीक है विड़ा बोलोग बोता हो कैसे हो आप सब इसे लग रहा था कि यहां दो चार लोग ही नहीं आएंगे लेकिन फिटाजी पूरा पंडाल खचा खच भर गया पिटाजी आप जी की इतनी दया में रहमत हुई यहां पर पिटाजी आप पहली बार यहां पर सस्थम हुआ भंडारा हुआ पिटाजी इतनी दिल में खुशी हुई ना सबके चेहरे खुल उठेव पिटाजी बहुत बड़ी रहमत हुई पिटाजी आप जी की जी पतर जी जो आप जी ने बूंद से समुंदर का पिता जी प्रत्च प्रमाण आज ही है मेरे पापा जी वो कोमा में 10-12 घंटे चले गए थे और उनकी भी बहुत बड़ी इच्छा थी नहीं कि वो आज से जुड़ें और आज से मिलें और जैसे आज उनको मैंने बताया ना कि पापा जी आज आज आपको डॉक्टर एमेजी से मिलवाने ले चलेंगे तो बोलते ठीक है जबकि वो बेट से उठ नहीं सकते चल नहीं सकते फिर भी वह अभी गाड़ी में हमारे साथ आए और उन्होंने नाम भी लिया और बहुत खूश है पिता जी बिटा यही हकिकत है आपका दर्ड़ जी नहीं है बिटा तो राम जी वहां जरूर काम करते हैं 100% काम कर जाते हैं बीटा हाँ बेटा रहं हमारी सारी बेटियां इतने खूश है हमारे बेटे खूश है सारे सिवादार खूश है और क्या चाहितने सुन्दर रंगोलियां बना रखी हैं आप लोगों ने प्रयागराज, MSD और ये सुन्दर सा डिजाइन वी रंगोली बच्चों ने जिन्हों भी बनाई सब को आशिरवात और आपके फादर साब को भी बहुत आशिरवा बेटा उनको आशिरवा कियाना कि टेंशन मतलो राम जी ठीक करने वाले हैं वो करनकरावन हार हैं बैठे हैं सामने उनको भी आशिरवा बेटा आशिरवात आप जो भी चेर पे बैठे हैं फिकर ना कीजिए और परशाद बन गया आपने सबजी है लंगर भोजन है और सारा परशाद बन गया बेटा जी बिलकुल बिलकुल आशिरवात सब लोग ले ले ना आराम से बैठके मालिक खुशियां दे बहुत आशिरवात तो आगे है जी केसरगड पहले स्टिबी हनमानगड राजस्तान हाँ साइड पी दो होगे से नाओ क्या हो राजला होगे स्ट्रीज थी कास्वार पी खब पीजके पूद्ब तिरेके समत्याके पोरी बणी पुपाते मोग मरनी जिसकाफी तो उच्छे ना कोई ताद पूद्बादा विंदा वादा हूँ जी बहुत आशिरवाद बचों बहुत आशिरवाद और कावी बड़ी तादाद में सासंग नजराई लंगर भोजन बनाते हुए और गुलदाना या लड़ू रखे हुए हैं और ये 63 के पतने क्या लिखा गुच जी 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 जागो दुनिया दे लोगो वो भी लिखर रखे बैनर भाई सब्जी देख ली बेटा तेरे को बोगल लगे थोड़ा रूप हाँ धिरा कात रहे हैं सिवदार चक्र इसके भी ते जे जे थोड़ा राम से कुमाले बाई कैमरा हाँ हमारी बेटियों के सिरों पर गागर और वो जागो रखी हुई है कहीं मंगल कलश है हाथों में थाडियां है और ये गुबारे टंगे हुए ऐसे लगता है कि मतीरे टांग रखें और सुंदर साब ने डिजैन बना रखें बच्चों बहुत अच्छा लग रहे बेटा बाद कर लो बहुत बढ़ी तदाद में पत्रकार समाद आया हुआ है और विता जी एक रोलर स्केटिंग के टीम के एक छोटा सा बच्चा अपना प्रेमी परवार किसे है पिता जी उसने लिंबो में स्केटिंग में एशिया बुक और इंडिया बुक में रिकॉर्ड दर्ज किया है पि आपका बहुत बहुत और आप सब से हाथ जोड के यही बिंती है कि आप अपने अपने इलाके में अपने अपने एरिया में यह जो निशारूपी दानव है नहीं इसको बखाने के लिए आप संकल्ब लें और भगौन से यह प्रारतना भगौन आपको बहुत शक्ती दे बह बहुत हिम्मद और जैसे आपने बताया सभी समाज के जिम्मेवार लोग आए हुए हैं अभिशनोई समाज के भी बोला तो हम जानते हैं अच्छे से क्योंकि इनी समाज में हम भी रहे हैं राजस्तान में सारे समाज कठे रहे हैं सारे धरम कठे रहे हैं तो हमें पता है कि जी बाणियें हमने पड़ी हुई है अगर पवित्र गरंतों को पड़ा है तो अच्छा लगता है कि सारा समाज एक ही प्लेटफार्म पे आएगा तभी हम समाज में से ये गंदी बुराई को निकाल पाएंगे जो आज हमारे चोड़े चोड़े बच्चों को बरबाद करने पे तुली हुई है इसे दानम केलो राक्षेश केलो कुछ भी तो डेफ्ट केंपेन के तहत आपा सारे मिलके इस समाज के नैशे को बगाना है और राम जी से प्रार्तना आपकी जोड़ियां खुश्यों से लबा लब कर दे पच्ची साल का नौजवान था है प्ता जी पुपनी वड़ा गाम से रोजाना का छे साथ हजार का चिट्टा लेता था प्ता जैसे आप जी का शवदा है ना जागो दुनियां उसी दिन से इसने रोरों के परण किया भी मैं आज के बाद नशा नहीं करूंगा और पिता ज शाबाश अब नजदी गना जाना बिलकुल तंदर उस्ते तरे को कुछ निवा उतने में तो खाना खाना हिम्मत से और सरीर मजबूत हो जाएगा बेटाची बहुत आशिरवाद शाबाश बेटा शाबाश ऐसे नौजवानों पे हमें गर्भ है चलो गलती से लग गए लेक बाकी बेटियों की तरफ अगर बात करनी है तो बेटियां कर लें बेटा यासरा हां जी हां जी बोलो हां बोलो बेटा जी आपके संग्रिया विदानसवा में पधारने का सुमू ऐसा संगत बैद दिन्यावाद करती है प्जाजी जी पेटा कोई बात नहीं बेटा जितने भी नशे छोड़ गए वो शाबाश जो रहे गए हैं कहीं फिर प्रोग्राम होता तो वहां आप कोशी कर लेना बेटा प्जाजी संग्रिया में भी लाइफ प्रोग्राम दो प्जाजी बेटा हमारी तरफ से ओकिया ये जुम्मेबार आपके खड़ें जैसे ये कहें आप उसके अकॉर्डिंग करने बेटा बिए प्रोग्राम में आपके बेटा और बेटी ऐसरे हैं अगर आपके बाते हो हो गी तो हाँ जी हाँ जी आशिवा बेटा हाँ बीटिया हाँ बिल्कुल चीके बेटा आप बताओ बच्चो थी की बेटी आंचलेंचा टिप्बी ब्लोग से हाँ पुतर नारक बूल कीजिए धन्दंसत्ग्रू तेरा है आशिवा बेटा पिटा जी आप जी लेए खंड देखे डोने याथ गोड़िया पिनिया बनाएं पिटा जी कबूल करो प्लीज हाँ बेटा खंड देखे टने किलोने और पिनिया दिख रही है और आप लोग लेना बेटियां खाएंगी बच्चे खाएंगी तो नेचरली मावाब के अंदर अ अयः देज पूर माना यज हो जी रहे खंड अ इतना अच्छ लगाँ और इदर बेटोने मी रंगबरंगी फंड़ कंड पंड बच्चे और क्ils कमाल कर रख् nghiatyएं और कि कि टिपकय एर सब कोच इतना अच्छ लग रह रहा है तो बहुत आ ख्रा बच्छों कर ये आपने we are proud to be a insan जी बेटा, बहुत आशिवाद, बिल्कुल सब को मानने वाले आशिवाद, इनसान ही है सरभ धर्म, उंच निज गोने हाँ बेटा, बोलो कुछ बोल रही थी बीटिया जी बोलोग से गुलाव सीमर संगरिया हाँ बेटा बाबा जी आज का यह नशा है, यह आप की तरह फैलता जा रहा है जी बेटा जी बहुत अच्छा बेटा आपका साथ, आपका सयोग और आपका आशिरवाद हम सब पर बना रहे गुलाव सीवर संगरिया का आपको धंदन सत्गरू तेरा ही आस्गरू बेटिया बहुत आशिरवाद सारे बच्चे आप मिलके हिम्मत करोगे बेटा, तो क्यों नहीं होगा जरूर समाज से ये चीज़े चली जाएंगी और राम जी आप सबको ताकत दे, शक्ती दे हमारे बेटे बेटियां मिलके इन चीज़ों को निकाले और दूर करें तो हम तो ये भी कहेंगे, कहीं भी कोई हमारा सुखदुआ समाज का बेटा भी बेटी हमारी बात सुन रही है वो भी साथ दे, वो जो गाते हैं नह्षा को बगाने के लिए गाएं हमें लगता है और खुशी बगवान उनको भी दे उनको भी आशिरवात और आपकी थालियां है, आपने जो लिखर का जागो दुनिया दे लो को और उसमें 10M व्यूज भो भी लिखे हैं सभजी तुझ रूर दिखा भेटा तू पांचमी बार जी बेटा जी और आपने जो परशाद परशाद बन गया भेटा जी लडू है और लंगर भोजन परशाद और ये कंबल कपडे बांट रहे हैं महिंदरगड हरियान थोड़ी आवाज चलान नहीं ज्यादा देर चलालो हम मैंने बुला तैसे रहे हैं जाना के रिखा जिनक्रेजों की चप्तिया वाजिचा जि बेटा बहुत सुंदर बेटियों ने डांस भी दिखाया और अपने अपने परिधान बहुत ही सुंदर गल्चर आप बेटियों ने वी कपडे पैन रखी है टो बहुत आशरी बेटाज और हमारे बेटे भी खूब सजध़ के आये हैं और बात कर लो बेटा बात कर लो सारे बारी से पहले बेटे कर ले चाहिए या बेटी कोई भी बात कर लो हाँ जी अश्रवाद जी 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 आश्रवाद जी आश्रवाद बहुत स्वागत आश्रवाद जी बहुत आश्रवाद जी तो जितने भी गणमाने वेक्ति आये हैं पूरी सासंगत आये सबका सबसे पहले बहुत बहुत सतकार करते हैं बहुत बहुत स्वागत कहते हैं और आप से गुजारिश करते हैं कि जैसे आपने अभी बोला पूरा समाज मिलके चलेगा तो नशे की क्या वाकात ये दानव क्यों नहीं भागेगा जुरूर भागेगा राम जी ने चाहा तो सारे मिलके चलना है सो आशिरवाद आशिरवाद तब हमारी बेटियां अगर कोई बात करना चाहें जी जल्दी में अगर थोड़े टाइम का है तो चल जाएगा लंबा टाइम नहीं बेटा क्योंकि बहुत जगा सासां के तो जुड़ी बैठी बात करनी है गरों को जाना होता है अगर छोटा ह फोड़ा टाइम है तो जल्दी से धिखा तो टाइम लो मार्द कई आजए दू लेलो प्राइब दूनिया में आखती है हाऊ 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 आओ कर लाज रहा है सारे दिन एपरия तोरी देमारे जे accents कर रहा है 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 कि गाति पून जगारोईए गारोगा हाँ आरे क्यों हो गया मैं विक्दागे क्या करो क्यों हूद है कॉन करो क्यो हूद है अप्रिटा में पूरी आप नहीं डॉक्टर साब इस आपी कुछ गरो आप इसमे बताओ आपी कोई रखा दिखाओगे आमें वादा नहीं हमारे पैसे कहा हो पर पर जो ने तर्मित रहा है आप उसके रहा है अपको इसा बता हो में तीस आपको कुछ ने कर जाते हैं अपको कर जाते हैं अपको को दोड़ा नाम और जोड़ा रहे हैं आउँ तुने उन्हीं की इर्वन दुवानी तो उञए भूर देश दे लोग को पूटव दुनियाँ ते लोग को नशा जोटव पूटव जी बच्चो जी बच्चो बहुत अच्छा बेटा आपने थोड़ी से समय में दिखाया कि कैसे नशा बरबादी ला रहा है और कैसे घर गर में बच्चे इसके आदी हो रहे हैं और बहुत जगों पे बच्चे मर भी रहे हैं बड़ा दर्द है सो मालिक रहमत करे द्या में रहमत से नवाजे शक्ति दे सब को पूरे समाज को सो आशिरवाद बच्चो आशिरवाद और अब आते तो अब होगी शायदे कि बेटियों की तरफ शायद रह रहा है कोई आप बात कर ले बेटा हाँ बेटिया आवाज नहीं आरी पेटा आप हाथ रखते हो ना माई की पे तो तारें हिल जाती है नहीं आरी आवाज आवाज नहीं आरी वो तार को मत छेड़ो हाँ पिटा पुतर बोलो पिटा पिटा जी बेटा जी बेटा जी बेटा जिरूर आप खाना पिटा और मावाब के दो पैसी खुशी आ जाती है हाँ जी बहुत अच्छे बने हैं पिटा सुनादे बैर मावाज नहीं आथ है सुनादे वेरा जी वेरा चछुशी नहीं डी सुनादे बे kayna करे करे इव बाबा कर दिय माफ आप कसूर मेरा ऐतनी बड़ी कुसी देदेदेशं देख्ष्माना सिक्ष्माना १ालों कार दिय माफे आप आतीन नाम के धेने वारा तेरे जैसा गुरु नहीं तीन नाम के देने वाला तेरे जैसा गुरू नहीं करनी करके पारतार दे ऐसा ही दस तूर तेरा दोरी पगड़ी वाले ओ बाब कर दिया माँ फक सूर मेरा जी बहुत आश्रा बेटा बहुत सुन्दर सुनाया सब बच्चों ने मिलके बहुत ही आश्रा बच्चों और ये बैनर भी लिख रखे हैं वेटा ने कुछ लिख रग रिब इतनी हुँ कि सारी सांसें भी अपनी नहीं है और अमीर इतनी हुँ कि तीनो जहान का मालिक खुद खुदा अपना है वा बेटा बीटिया बहुत सुंदर लिखा है बहुत अच्छा बेटा इना हमारी ने लिखा और ये सुंदर सी रंगोली भी आ बच्चों ने बना रखी है नशामुक्ति अभ्यान डेफ्ट कंपेन आपने जो लिख रखा है और अलग-अलग परशा अच्छा अच्छा ना हरेयाना फ्वा जिर्वा संद्रवलो अच्छा मां आप अच्छा ने आरिं ःम हीत दिख सतुंदरे बु kind to you झाल झाल पयों पहुत आशिरवाद बेटा बहुत आशिरवाद बहुत ही नाजगा कि आप खुशी मना रहे हैं बहुत अच्छा लगा बेटा जी। कि अहां जी बहुत आश्रवाद आप बैठ जें और बात कर लें बीटा जी बात कर लें अविटा जी काभी सरफंच पंचैते नगरपाली का चेर्मैन पारसाथ और पूरी कमेटी आई है पिदाजी साथ में और 1994 भी पिदाजी सस्तंग हुआ यहां और आज पिदाजी आपने आप जी ने रहमत बरसाई पिदाजी पूरी असंद जोन पे और बहुत बढ़ी रहमत पिदाजी बहुत जादे लोग ने से छोड़ने वाने आए हैं और पिदाजी एक क्रिश्मा प्यों यहां एक बच्छा था और नाने गाहों का पिदाजी वो डॉक्टर ने डैत गोस् सिमन किया और आप जी से अर्दास की चाहिए वो बच्चा बिल्कुल जिन्दा हुग है पिदाजी इस जह राम जी का कमाल है बेटा वही करते कमाल है इसे सब रहमों करम उनका बेटा जी और पिदाजी नगर पालिक थेरिमान जी बहात करना चाहते हैं आप से पिदाजी ज आशिरवात और आपके अशिरवात से मैं आजाद उमिद्वार विजेई घोसित हुआ ये सब आपका अशिरवात है जी और पूरे हसंद भुलोग पर अपना अशिरवात बनाए रखना कि पूरी साथ संगत मिलकर नशे को जड़ से कतम कर सके दंदन सत्कुरू तेरा ही आत्रा हाँ भीटा जब आप जैसे जिम्मेवार सारी साथ संगत नौजवान और गणमाने वेक्ति चल मिलके चलेंगे तो ये नशा क्यों नहीं भागेगा जुरूर समाज को चोड़ के भागेगा और आप सब का सतकार पूरी साथ संगत का गणमाने वेक्ति जितने भी चलके आए सब का बहुत-बहुत स्वागत करते हैं हमारे बच्चे नौजवान छोटे बच्चे बड़े सब नजर आरे हो आप और जाको दुनिया दे लोगों आपने 10 मिलियन सबो लिख रखा है तो बहुत आश्रा बच्चों ये आपका प्यार है और हमारा में मुद्धा यही था कि इस गाने को हर कोई सुने और कुछ समझाए तो अभी पीछे हम जो पहला प्रोग्राम था इससे जस्ट पहले श्याद महिंदरगड में या उससे पहले श्याटिपी में तुवान दिखाया था कि वह बच्चा सिर्फ गाना सुनके ही नशा चोड़ दिया उसने तो यह यह और वह हमें बड़ा हल होता नजरा रहा है कि हमारे नौजवान बच्चे उनके अंदर वह प्रेर ना जाग रही है क्योंकि जवानी जिस तरफ लगा दो तुफान खड़ा कर देती है और वह नशा चोड़ने पर आग गई तो यह हो नहीं सकता कि नशा ना चूटे और साथ में जुम्यवार लोग हैं बड़े बुजर्ग लोग हैं चोटे बच्चे भी तो मालिक जुरूर रहमत करेंगे और आप सबसे प्रार्थना कि मिलके चलेंगे तो इस ध्यान दानम को बगा के छोड़ेंगे बहुत आश्रवात हाजी उन सब का बहुत सदकार जितने भी जुम्यवार लोग आए हैं बहुत सदकार उनका और उन्हीं से प्रार्थना कि मिलके चलना और नश्यों को बगाना है सदकार करें जब कोई फगी राता है माँबाप आता है तो अपने बच्चों को गड़े लगाता तो हम भी अपने बेटे-बेटियों को गड़े लगा रहें बैठा अश्रवाद अश्रवाद आश्रवाद बच्छों तो अब तेन वचनों बे पके रहें दरड़ जिकी लखें अगर ये दोनों बाते मनजूर है पहले माफी नहीं ले पाया आप गड़ा कर ले पेटा नारा लगा के नीचे कर ले मालिक जुरूर माफ करेंगे अश्रवात और वो तमाम खुशिया मेलेंगी जिन से आप अंचित हो आश्रवात नारा लगा के हाथ नीचे कर लो पेटा श्रवात अगर कोई बात करना चाहती हो हमारी बिटिया वह भी बात कर ले बेटों की तरप से बात हो गई है बिटिया हा बिटिया बोलो आश्रवाद जिए पुरणमेंसा सुजान पहन असन ब्लॉक से बोल रही जी बेटा आशिरवाद आशिरवाद जी बेटा जी बेटा आशिरवाद हां सुना दो बेटा तुलफा गांजा बांगे द्थूरा अदारू ने कर दिया खाक मैं सथगुर की सरण में आजो सरदेगा सब माव तुझे नशा है जिस घर में दुखी है वे नारी राम नाम से जुड़ जाओगे कटेगी सारी बीमारी धान धान सथगुरू की पज़ तेरे याद्टा जी बेड़ा जी बेड़ा अच्छा सुनाया पुतर आश्रवाद और हमार बहुत अश्रवाद बच्छो बहुत अश्रवाद बेटियों ने इधर के आप परिधान और ये लाड़ू रख रखें भाई परशाद के लिए और परशाद बन गया बेटाजी लंगर भोजन भी आप लोगों ने रख रखा है और निचे डेफ्थ निचे मेरा यारपत अ आप लोगों ने वो वर्ड पकड़ लिया है अंदर से सब को आश्रवाद बच्छो और ये ड्रग के परती खिलाफ आपने बहुत संदर और ये की पेड़ पौदों को बचाएं पानी को बचाएं और सारे ही आपने बड़े सुन्दर तरीके से दिखा रखें सो जिसने भी और पूरे वर्ड में दुनिया में सासंगत ससंग सुन रही है और ये प्रोग्राम जा रहा है जूम के मादम से भी जा रहा है यूटुब के मादम से भी जा रहा है पर ज़्यादा सासंगत बेड़े सासंगत हमेशा बहुत बैठी होती है राज भी बहुत है बचो आशिरवाद, हाँ बेटियों भी लिख रखा है, आशिरवाद बेटियों, आशिरवाद बच्चों, आशिरवाद बेटा, तो सारी सासंगत को आशिरवाद, और इसके आगे, पूरे देश में सासंगत हैं लेकिन जहां ज्यादा है, हरयाना, पंजाब, रास्तान, दिली, अशिरवाद, आशिरवाद, आशिरवाद, निजिल्ड, नेपाल, मलेशिया, इंगलेंड, साओधियरब, जांबिया, कुबेत, युएई, दुबई, फ्रांस, आभुदावी, पुर्दगल, सपेन, जपान, मारिशस, बहरीन, आदी देशों में, लाखों की तादाद में, सासंगत जूम के मादेम से, एक सो तीस से अधीक जगों में जुड़ी होई है, जी, तो आप सब को बहुत-बहुत आशिरवाद, बच्चो, मालेशियों से नवाजे, बहुत आशिरवाद, आशिरवाद, और, शादीवाले परिवार आए हैं, लड़के का नाम है, विपु आशिरवाद मारकंडा कुरुक्षेतर हर्याना, लड़का एक्स्डूडेंट है जी, आशिरवाद, दूसरा परिवा लड़के का नाम जस्परीत सिंग, पुत्र नेक सिंग जी द निवासी पाईरूपा, जिला बठंदा पंजाब, लड़के का नाम तरुन बजाच, पुत सिरी रिमेश कुमार गाबाची की निवासी शास्तनाम जी पुरा, सर्सा हरयाना, और तीनों परिवारों के कुल 30 मेर मरनों पुरांत आख्या दन पर सिरी दन का परन कर लें, बहुत आशिवा बेटा, ये दन महादान है, और तीसरे परिवार में लड़की की माता जीते जी गुर्दा दान करने का परन करें, बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ा दान महादान, आशिवाद, सभी परिवार दिन्दू के मद के लिए बेंकों में, चमाली साज बजेगा बच्चों, और सौरे काफी बच्चे, शास्तनाम जी की इनने से बेलाफर फोर्स बें के आशिवाद, जो अपनी जानव के खेल के दूसरों की जानव अचाते हैं, तो साज बजेगे, तो पहले बिटिया दिल जोड माला डालेगी और फिर हमारा बिट चलो जी जी, बहुत आशिवाद, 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 बहुत आशिव हुए हैं और नाम रखना चाहिए गैस वाट्स माई नेम बुक से नाम रख सकते हैं तीन बुक आगी हैं वो और बाकी वो बच्चे छोटे खड़े हो जाए माँ बाप को लेगा है मालिक के प्रारतना आप से अच्छे भक्त बने इनसान बने और मालिक इनको ताकत दे आश्र नारा लगा के बैढ़ जाए परशाद लेना नए काम के लिए पढ़ाई पेपर खेलों के लिए नौकरी के लिए नए मकान के लिए मकान के चावी गाड़ी के पहना परशाद शादी के कपड़े हार जनम दिन के लिए आश्रवा चाहते हैं सब को बहुत बहुत आश्रवा मालिक खुशों से नवाजे आश्रिवा बेटा विदेश जाना है जी खड़े हो जाएं कनूनी तरुपे जाएं, बचनों पे रहें सुम्न करते रहें, मालिक हर जगा है सो यहां जिम्मेवर को मिलके जाएं और परशा लेना नारा लगा के बैठ जो बेटा जी विदेशों से आए हैं आप वो खड़े हो जाएं जो विदेशों से आए हैं तो बेटा यहां से भी आए हैं पूरी सासंगत का नारा मालिक उनको खुशियां दे और आपको आशिरवाद परिवारों को आशिरवाद परशा लेना नारा लगा के बैठ जो बुतर और समीतियों के सेवदार जिनकी शिफ्ट पूरी हो गई है वो जाना चाहते हैं खड़े हो जाएं परशा ले जाना सारे परिवारों को आशिरवाद के ना मालक खुश्यों से नवाजे बहुत बहुत आशिरवाद आशिरवाद नारा लगा के बैठ जाएं पेटाजी नश्या छोड़ने के लिए आए हैं चित्ता अफियों पुक्की तो लगातार सिम्न करो पेटा और यहां मिल लो जिम्मारों को अगर कुछ बेहद जादा है तो खड़े हो जाएं और परशाद ले लेना नारा लगा के बैठ जो पच्छो यहां जिम्मेवारों को मिल लेना पेटा आपका इलाज भी करेंगे और फिकर ना करो राम नाम से ही चूट जाना आज के बाद नजदीक मत जाना परशाद ले लो यहां से बीमारी का परशाद कोई बीमार है लंबे समय से तो मालिक से प्रार्थना विंति दुआ करके परशाद देते हैं सामने परशाद रख ले लेना सुमन करके दवाई लो और प्रार्तना और दवाई दोनों काम करते हैं सो मालिक दिया में रह्मा से नवाजे बहुत बहुत आश्रवाद और किसी के बच्चा नहीं है दोनों मियाभी भी चेकर वालो रिपोर्ट में कमी है तो सुमन करके दवाई लेना, अगर उपोर्ट नॉर्मल है, तो टेंशन ना लो, मालिक जुरूर खुश्यां बेजे आपके गर में, मालिक से दुआ है, बहुत आश्रिवाद परिवार में कोई छोड़ा छोड़ गया है, बेटा, खड़े हो जाएं वो परिवार तो जो राम नाम का पुजारी होता है, भगत सेवादार कोई चला जाता है, तो मालिक की गोदु बेड़के निज धाम, सचकंड, सतलो का नामी जाते हैं सुर्मन कीजिए, मालिक जहलने की शक्ति दे ताकते परिशा लेने के बाद बैढ़ जाना, सु नारा लगा के बैढ़ जो, मालिक ताकत देगा जहलने की आश्रवा पिटाजी, उस आत्मा की समाल राम जी खूब करते हैं शास्त्राम जी किने से बिलफर वोर्स बिंग, पक्की सिमीतिया, मैज जाइटी विंग वे यूथ का निया परशा लेने वाले, खड़े हो जाएं बेटाजी, यहां भी सिवादर हैं तो नारा लगा के बैठ जाओ, नाम दर्ज करवा लेना, धन्यमावाप होते हैं जिनके बच्चे सिवादार होते हैं, तो नारा लगा के बैठ जाओ, मालिक खुशियां दे बेटा तीन वचनों में पहले बर माफ़ी के लिए, औस्टेलिया में तीन हैं, यूएसे में एक सबेन में दो, और यूके में चार, और यहां साथ लोग हैं, तो खड़े हो जाएं अब एटा, तीन वचनों पे पके रहना, दर्ड जगीन रखना, ये वाइदा कीजिए, हाथ कड़े करके, और मालिक जरूर रहमत करेंगे, नारा लगा के हाथ निचे कर लो, मालिक माफ़ करेंगे आएंदा गल्ती मत कर बैठना, वरना बहुत मुश्किल हो जाती है पेटा, आश्रवार माफ़ी का मतलब, कि कोई गल्ती कर बैठता है, ना शा कर लिया आजा, गल्ती यसी कर लिए बचनों में, जो हम छुडवाते हैं, तो राम जी से परारतना करती कि मालिक माफ़ करना, और आगे ये सुम्न करें, तो मालिक माफ़ करते हैं शासनाम जी कि शाम अस्ताना जी महराज के अफ़तार माहा के उपलक्ष में, आज सासने निमले खितपन करना चाहती है, किसी के गल्त काम में किसी का साथ नहीं देंगे, किसी के गल्त काम में किसी का साथ नहीं देंगे, बहुत बड़ी बात, बहुत ही अच्छी बात, और क आप्रदीप इंसा सर्सा से जी लांस नायक निर्मल जी वठिंडा से हवालदार पुषपेंदर जी जमनानगर से दिवेंदर इंसा दिली से परिवार सहित सुगनाम जी एसाइ सपही लाड़ी इंसा आसाम से कंस्टेवल जस्परीत तिरपुरा से लांस हवालदार संजीव इंसा फतेगर से परिवार सहीत एसाइ सेवक सिंग मोगा से असिटेंट कमांडर आशा राणी दारजलिंग से लिगुडी से तो पहले तो सबको बहुत-बहुत सैलूट पीटा मालिक आपको खुशियां आप लोग जागते हैं तभी समा शांती की नींद सोता है भगवान आपको ताकत दे परशार लेने के बाद बैठ जाना और परिवार भी धन्या होते हैं जो अपने बच्चों को ऐसी सिवा की जुम्मिवारी सौंपते हैं सो नारा लगा के बैठ जो बिठा मालिक बहुत त शासनाम जी भाइसकोल स्री गुरु सरमोडिया की भारत को जानो जी के टीम ने आप जी के अशिरवा से राजस्तान के सभी स्कूलों को पचड़कर जीत हासल के दोनों बच्चे स्री गुरु सरमोडिया गाओं के की हैं नैशनल खेलने जाना अशिरवा चाते हैं तो बच् online है सामने खड़ें शाबाश बेटा शाबाश बहुत बढ़िया और आगे बढ़ना बेटा जी मालिक साथ प्रवाना करो कॉंफिडेंस के साथ आगे बढ़ना सुपरशा लेना पुतर नार लगा के बैठ जाओ श्यास नमजी काल सिर्शा यूगा के छे पलेर आल इंडिया इंटर कॉलेज प्रतियोगीता में गोल्ड हासिल किया है जी दो बच्चों के अल इंडिया इंटर उनिवस्टी के लिए चैन हुआ है बच्चे सिर्शा अश्र में ऑनलाइन बैठें तो बच्ची वहां पे बेटा पर्शाल लेना अमरत इंसा खुईया सरवर पंजाब से आप जी की प्रिणना नुसर एक मिट्र में ठाइज पौदे लगाकर इंडिया बुक आफ वर्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज किया है जी शाबाश बेटा शाबाश मालिक खुशियां दे पर्शाल लेना द्य आप जी की शिक्षा अनुसर पक्ष रखा कि बिना किसी को हानी पुंचाए भी पुलिस समाज की सेवा कर सकती है इसमें मुझे नैशनल में दूसरा स्थान पराप्त हुआ है अवार्ड आप जी को समरुपी ते शाबाश बेटा शाबाश बीटिया बहुत ही बढ़िया बा आप आशिवाद आशिवाद बेटा बेट जैए बेपरवामस्तानाजी महराज के अवतार महा पर डेफ्ट कंपेइन के तहत नए जीवों का नशा बुराया चुडाने के लिए आज सुनीता पंटारी समयंबर केती बड़ी समीथ बीस जार निर्मला केती बड़ी समीथ मालिक खुश्यों से नवाजे परशाल लेना नारा लगा के बैठ जाओ ये भी महान का रहा है जिसमें आप सहयोग डाल रहें सो मालिक खुश्यों देनारा लगा के बैठ जाए आशिवाद बीटा आपका नाम लेकर तेरी बैरागे में तर्वना मेरी सौगात हो जाए आप पर चल कि बुराइयां का खात्मा करना है आप जी की जी एसम बेटियां में बेटे आप जी की दोरा काई सौंग जागो दुनिया दिलोगो तैन मिलियन ब्यूज होने की खुशी में डेफ्ट कंपियन के तादि कत्ती जार रुपे बैंक में जमा करवा चुके हैं खड़े ह हैं बच्चे सो आश्रा बच्चो मालिक बहुत बहुत खुशियां दे दिया में रहमसे नवाजें आपकी ओड़ने वे जैसा आप सोचा है समाज की सिवा करेंगे मालक उसे बढ़ चड़के सिवा ले और जो आपकी सबसे बड़ी मांग है मालक जल्द से जल्द पूरी करे दिया में रहमसे माला माल करें सो नारा लगा के बैठ जाएं बहुत आशिवाद परशाद भी ले लेना बेटा जी आशिवाद और यहां सिवादार कहरें जी आप जी के सौंग जागो दुनियां दे लोगो पर 10 मिलियन व्यू होने की खुशी में बूंदी का परशाद बा दोड़ाद भूंदी मतलब देदो भूंदी है परशाद सो परशाद देदो बेटा जी हाँ जी हाँ जी तो सब जगा भी परशाद लेने बेटा मालक दिया में रहमसे नवाजे सब को खुशियां दे और कुछ सवालात आपके अगर आए होंगे तो आज उनकी बात कर लेत हैं साथ संगर जी क्योंकि आज व्याख्या नहीं हो पाई तो इसलिए कुछ सवालों का जवाब आपकी सिवाब में रखते हैं रुहानियत के हों दुनियादारी के हों सांजे हों तो जरूर राम जी की किरपा अनुसार पवित्र वेदों के द्रिश्टी कोन से सारे धर्मो के पवित्र गरंतों के द्रिश्टी कोन से कोशिश करेंगे हम तो एक माद्य हैं करने वाड़ा राम है यो जैसा ख्याल देगा जैसा जवाब दिलवाएगा उन्होंने देना हाँ जी बोलिए जी अगर गलती मन करता है तो सजा आत्मा को क्यों भोगनी पड़ती है क्योंकि मन से कई गुणा ज्यादा पावरफुल है आत्मा और जब आप आत्मा की आवाज नहीं सुनते हमे आजा आत्मा को भुगतना पड़ता है गल्द मन करता है आप करते हैं लेकिन सजा तो आत्मा को क्योंकि वो ऐसी ताकत ऐसी शक्ती है जो कभी मर नहीं सकती पर सज भूगनी पड़ती है इसलिए आप सुम्ण करें आत्मा की आवाज सुने तो मालिक रहमत करेंगी और फिर आत्मा कभी ऐसा भूगी नहीं पाएगी भक्तियोदा बलुइंदरिन सा गुरुजी आजकल फ्लेवर्ड हुक्का का बहुत ज्यादा पर्चलन है नौजवान बहुत इसका सेवन करते हैं क्या ये गलत है भाई हमें तो पता नहीं है फ्लेवर्ड हो उसमें अगर तंबाक हुए तो गलती गलत है और ऐसे दुआ निका अगला स्वाल है गुरुजी कहा जाता है कि इंसान अपनी आत्मिक शक्ति को आंखों द्वारा ज्यादा बरबाद करता है इसकी क्या वज़या है क्योंकि देखती है आप ये सोचते हैं कि आँखें पहचानती नहीं कि गर्लत कर्म कर रहे हो बुरा कर्म लेकिन नहीं उतना माइन्ड का भी असर है वो सोचता नहीं सिर्फ आंखों को दोश नहीं दे सकते आप क्योंकि आँखें तो एक मैसेज बेजती है माइन तक और बेसिक है पूरे आप ही यानि आत्मिक तोर पे दोशी हो जाते तो इसलिए गल्द करम नहीं करना चाहिए अगला स्वाला गुरुजी मुसीवतों में सब डगमगा जाते हैं आपके भक्तों पर लाख मुसीवते आई लेकिन उनका होसला और विश्वास बुलंद रहा डेरे के घोर निंदक भी इस बात को सरयाम से विकार करते हैं इसका क्या राज है क्योंकि बेटा हम अपने बच्चों के सामने कोई परदा रखते हैं नहीं सारे बच्चों के सामने खुली किताब हैं और उनको पता है अपने पीर फकीर का और हमें पता है अपने बच्चों का कि जो दिल संप enemy Blake हो एक न शूरें से जोड़े थे यहों कि त्यों को खड़े हैं और यह खड़े ही रहेंगे समाज के के लिए लगे ही रहेंगे और मालक सदकुरिन को खूशियों से माला-माल करते ही रहेंगे इंजिनिंेर हूँ है खारे पानी से इरिगेशन करने से जमीन पर सॉल्टेशन की प्रोबलम बढ़ती जाती है उस हालत में अच्छी खेती कैसे हो सकती है बेटा कई जगा अगर आप साइंटिस्ट हैं तो ये भी आपने सुना होगा खारे पानी का ट्रीटमेंट शुरू हो हमने यहां तक सुना है यहां तक क्योंकि हम भी अगरिकल्चर के बहुत ज़्यादा गहराई तक जानते हैं अगरिकल्चर को तो सुनने में आया था कि खारे पानी का ट्रीटमेंट हो जाता है पर आप अभी फाइनल रिसर्च हुई है कि नहीं हुई है कहां तक पहुँची है यह अभी हमें ख्याल में नहीं है और अगर कोई जिम्मेवार या साइंटिस्ट बैठा होगा जो इस बारे में नौलेज रखता है तो आपको थोड़ी दिर के बाद कोई नो कोई परची आ जानी है तो इसका जबाब भी आपको देंगे बाकि खारे पानी से तो नुकसान होईता ही है फसल में क्योंकि उसमें साल्ट की मातरा ज्यादा होती है दूप के जब उसके संपर्क में आता है तो फसल की बरबादी की तरफ चली जाती तो उसकी ट्रीटमेंट ज़रूरी है समाईल सेतिया बुरुजी, स्टडी और एंटर्टेनमेंट में कैसे बैलेंस बनाएए स्टडी का टाइमिंग रखिए बेठा आप सुबा मौर्निंग में उठके जैसे भक्ती करते हैं जाएं और नीन्द पूरी कर लें तो सुबा मौर्निंग में जो स्टडी की जाती है वो दिलो दिमाग में बैठ जाती हमारा खुद का तजर्बा है बहुत और बच्चों ने हमारे साथ यह हम लोग किया करते थे और यहांते के इंड़टेनमेंट की बात है तब भी आपको जगीन आए नाए लेकिन क्योंकि बेपरवाजी से जुड़े थे तो हमने अफीम पे और शिराब पे और उन चीजों पे बहुत से गीत तब भी काते थे और कुछ नाटकी भी हमने लिखे भी थे तब वो भी किया करते थे तो पढ़ाई में भी अबबल रहते थे राम जी किरपा से हर बार तो नहीं लेकिन लगबग लगबग तो ये तालमेल बिठाया जा सकता है क्योंकि entertainment से mind fresh होता है और fresh के बाद जब आप study में लगाएंगे तो और ज्यादा अच्छा फील करेंगे पवनकुमार इनका स्वाल है गुरु जी एक नशा मुक्त भार्त नाम से एक मैराथन दोड का आयोजन क्या जाए जिसे युवाउं को बहुत फाइदा होगा जी जुम्मेबार नोट कर लेंगे बेटा जो जो पॉसिबल होगा नाशाच उडाने के लिए हर कदम उठाने के लिए हम तो तयार है और आसारे नौजवान भी अगर हमारा साथ देंगे तो यह जरूर संभव हो पाएगा आश्रवाद बेटा यहां की बच्चे सिवादार तो हमेशा त्यार रहते हैं बिदेशों से बाहर जो भी लाइब हैं सब के हाथ खड़े हैं तो मालक सब को खुश्यों से माला माल करें आश्रवाद सो नारा लगा के हाथ नीचे कर लें बच्चो आश्रवाद गुरुजी आपके सत्संग मोटिवेशन, सेल्फ अवेरनेस और लीडर्शिप बहुत ही उप्योगी है क्या आप एक बुक भी इस पर लिखेंगे जी हम चाहेंगे हमारे जिमेबार बच्चे जो लिखते हैं जो उनको शौक है इस चीज का वो लगे हुए है एक को हमने बोला था कि बेटा लिख और वो लिख रहे हैं हमने जो उनको बताया उसी को लिख रहे हैं और भी कोई बच्चा यहां शौक रखता हो तो वो जल्द इसलिए क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं हाला कि हमें लिखने का बहुत शौक है हमने 800 बजन लिखे दी हैं और इस पर एक बुक अगर आपने कहा है तो हम जुरूर सोचेंगे बेटा समय की अकॉर्डिंग इस पर लिखने की कोशिश करेंगे जितेंदर खुराना गुरू जी इतिहास रहा है कि गुरू पीर फकीर को ही हमेशा मुशिवतों का सामना करना पड़ता है जो खुद हमेशा सारी स्रिष्टी का भला करते हैं ऐसा क्यों होता है जजकें और यह औरों को तो हम इंसकते के सद्गुर मौला के खेल हैं जैसे वो खिलाता है वैसे फकीर चलते रहते हैं क्योंकि फकीर अगर रजा में राजी नहीं नहीं तो उसके शिष्य उसके बगत रजा में राजी कैसे रहेंगे तो इसलिए संद पीर फकीर अपने ओम हरी अल्ला वही गुरु सद्गुरु मौला की रजा को टालते नहीं और बाकी सुमन करें, सेवा करते रहें और जरूर मालिक सब की सुनता है और जरूर सुनेगा गुर्टेज इंसा, शाक्षी और कुस्ट डॉक्टर्ज का भी ये स्वाल है कि गुरु जी आप जी ने जो साथ से नो डिजीटल फास्टिंग का परण कराया है तो क्या सेवादार जो डिजीटल प्लेटफारम पर आस्रम में सेवा कर रहे हैं वो कर सकते हैं और कुस्ट डॉ अगर एमरजेंसी कॉल ही लेनी है उसके बहाने कुछ और नहीं लेना है यह ध्यान रठी है और जिनकी डूटी है, वो अगर उस टाइम में करते हैं तो कोई बात नहीं बात नहीं हो डूटी करें और टाइमिंग आगे बीचे कर सकते हैं ताकि परिवार को टाइम दिया जा सके मोहित गुरुजी प्लीज बरनावा डेरे में भी बलड डोनेशन केम्प लगाया जाएगा जी बहुत अच्छा सुझाब है अगर जरूरत होगी तो जुम्मेवारों से प्रार्थना करेंगे क्या यह प्रिमीशन के तहत यह सारा कुछ हो के यह पॉसिबल है तो हो तो बहलाई की कामों के लिए जरूरी है परमीशन यह तो बनता ही है सो जुम्मेवारे में बता देंगे तो इसके अपॉर्डिंग कर लेंगे डोक्टर नेहा शास्त्रामजी स्वेसिलिटी हस्पिताल सरसा से गुरुजी कुछ लोग खांसते वाई चिंगते समया मुह नही कि चिंग कैसे बार नहीं है वैसे यह हमारे कल्चर का जो आपको बता रहे थे कि ब्रह्म चार है आश्रम में तो इसमें यह भी सिखाया जाता था कि आप जब कभी थूकना भी पढ़ जाए असल तो निकल जाओ क्योंकि वो ट्वालेट के रास्ते निकल जाना है चलो फिर अगर मान लीजी आपको लगता कि थूकना पढ़ी जाए तो आप ऐसी जगा जो कोई ऐसी हो स्थानो कचरे की जगा उस पे ही ऐसा करें तो हमें नहीं लगता कि लोग ऐसा करते हैं दूसरा नहीं छींक ना जंभाई लेना अब कई मूँ फढ़ फढ़ के लेते रहते ना हा क्योंकि नींद में होते हैं नको कोई लेना देनानी तो भाई ये एक जरूरी है और कई हमने देखा पेने वाले पानी में हात्ते तुबः झूबगों के हाथ दोते रहेंगे पेशाप करके आए हैं और पानी एक जगा है वहाँ से अंजूली बरेंगे और हाथ दोईगा रहे भाई, तू पेशाब करके आया है, सब को क्यों पिला रहा है, क्यों उसमें हाथ दबो दिया, आपको बहां बरतन भी पड़े होते हैं, फिर भी नहीं, वहीं से अंजुली बरी और हाथ यू यू किया, तो यह ठीक नहीं है, हमारे कल्चर में, हमारी सब्वेता पवित्र को सिखाया करें, कि छिंक आती है बेटा, हाथ आगे करो, और जंभाई आती तो भी करो, और खाज खुझली करनी है, तो साइड पे ओ सकती हो, और कोई नेचर कॉल आती है, तो भी साइड पे जा सकती हो, आप समझदार को इशारा काफी है, सब के बीच में अच्छा नहीं ह परिभाशा है? तो बहुत बड़ी बात बनती है, अगर ऐसे ब्याख्या करने लगे हैं, तो लंबा काम है, दीपती शिड्नी ऑस्ट्रेलिया से, गुरु जी, क्या गुरु मंतर और गुरु एक ही है, गुरु वो होता है, जो अग्यानतारुपी अंदकार में ग्यान का दीपक जला दे, औ और फिर अपने शिशों को दे और ये कहें, कि हम भी इनसान हैं, और आप भी इनसान हैं, अगर हमें इन शब्दों से भगवान की खुशिया मिली, तो आपको क्यों नहीं मिलेगी, तो इसे गुरु मंतर और गुरु एक ही चीज़ मान के चलें, क्योंकि वो भगवान की कारियों में नया काम एड किया जा सकता है, बायो डिग्रेडेबल, रिसाइकल, एंड नोन रिसाइकल वेस्ट को अलग अलग कॉलेक्ट करके, ताकि इनवार्मेंट को पॉलिशन चे बचाया जासके, और लेंड फिल्ज में प्लास्टिक वेस्ट ना जाए, जी वेड़ा, अच्छा सुझाव दिया, जुम्मेबार नोट कर लेंगे, फिर इस बारे में चर्चा करेंगे, वीरपालकुर, गुरुजी, जैसे एक मा बढ़ती उमर के साथ अपनी बेटी को समझा कर प्रवरिष्ट देती है, वैसे ही एक बेटे को कैसे समझाएं? किसको कैसे समझाएं एक मा जैसे बढ़ती उमर में अपनी बेटी को समझाती है, तो बेटे को कैसे समझाएं? में प्रवेश की त्यारी होती है, तो महां सिखाया जाता है कि आप अपने बच्चों को कैसे ट्रीट करना है, कि उसकी बच्पन से ही, जब वो मा का दूद पिता तभी से, उसकी नाजायज जिद कभी पूरी ना करो, और जायज जिद के लिए ज्यादा टाइम ना कहिंचो जो जायज चोटी मोटी चीज़े होती हैं बच्चों की, तो वहीं से अगर मा या फिर बाप शिक्षा दे, तो हमें लगता है कुछ गल्ट नहीं है सिखाना, जब बड़ा हो जाए तो उसको फादर साब, उसके ऐज़े फ्रेंड उसको सिखा सकते हैं वरण इंचा, गुरुजी, कुछ लोग पर मार्त करते हैं लेकिन वो अपने भाई बहन का हख मार लेते हैं, क्याइसा सही है? बेटा परहित यानि दूसरों के भले के लिए अगर आप भला करते हैं तो जुरूरी है अपनों का हक मत मारिए अपनों का हक मार के ऐसा करते हैं यह सही नहीं है ही ना गुरू जी नेगटिव विचारों को कैसे कंट्रोल करें सुम्रिन के समय भी कई बार बहुत सारे बुरे विचार आते रहते हैं और राम का नाम कमरा बंद हो आवाज बाहर ना चाहें आप बोल बोल के जाप करें तो यह ऐसा तरीका है जिससे आपके कान भी सुनेंगे आपका बुद्धी भिवेक भी और चीजों में नहीं उसी में इन्वाल्व हो जाएगा और फिर आप इन बुरे विचारों पे जीत हासिल कर पाएंगे और सुम्रण में मन लगने लग जाएगा दीशा गुरु जी सुनारिया में आप जी खेती करते हो आप जी ने कोई वहाँ पर सब्जी उगाई हो और वहाँ के लोगों को खाने का मोगा मिला हो उस शण के बारे में बताएं नहीं वहाँ पे हम लोग केतिबाड़ी करते हैं सब्जीयां भी होती है सारा कुछ चलता है और वहीं पे लंगर जैसे यहां लंगर होता है वहाँ कैदियों के लिए भोजन बनता है सारा तो उसमें वह चली जाती है और सब लोग उसी तरह से यह लंगर खाते हैं तो उस तरह से वह सब्जीय वगएरा या जो भी कितिबाड़ी का क्योंकी शौक है तो वहाँ यह करम करते रहते हैं अर पित गुरुजी जैसे ही आम लगातार शिम्रन करने लगते हैं कुछ दिनों बाद कुछ ऐसा हो जाता है कि शिम्रन छूट जाता है तो क्या किया जाए कुछ दिनों बाद छूट जाता है ये जचीनी बाद क्या कभी कुछ दिनों बाद खाना छूटा है जब जनम से लेकर अब तक खा रहे हो तो वो नहीं छूटा आप रफाज ते सुभा सुभा फ्रेश होने जा तो कभी वो छूटा है कभी नहीं छूटा तो फिर राम नाम क्यों फाल्दू है जो चूट जाता है तो बेटा राम नाम को उसी तरह जुरूरी समझोगे तो कभी नहीं चूटेगा और जखीन मानों आपको खुशियां ही खुशियां वो लूटेगा जिससे राम नाम नहीं चूटेगा बलजींदर रोम से गुरुजी प्राम पिता प्रमातमा को जल्दी से जल्दी कैसे पाया जासकता है अखंड सुम्रन आते जाते सfriends सुम्रन किया जाये जल्द से जल्द बहगवान को पाया जा सकता है लेकिन अपनी बुराइयों पे जीत हसल करना अपनी बुराइयों बुरी आद्जों को छोड़ना उसके लिए अपनी हिम्मत सुमर्ण के द्वारा चलते फिरते परहित परमार्थ सेवा करें तर्मान धन से दुख्यों का मदद करें अपने एरिया में तो जिकीन मानो जल्दी उस राम को प्रभु को आप पा सकते हैं उसके नजारे ले सकते हैं वैनकुवर के साथ संहट स्टेमल डोनेशन करने के प्रोसेश में है जी और आभी opens लगनी है उनसे सेव Windows की वेते हो रही है आशिरिवाद चाहते हैं वैनकुवर की साथ संगत उसनहरा अगर ऑनलाइन है तो आप दिखांठे भाई अगर वो सामने हमारे हैं स्रुन पे तो उनको बहुत बहुत आशिरा बच्चो आप एठे नजर आगे स्टेम सेल आप देने आए हैं, डोनेट करने आए हैं, बहुत बड़ी बात, कमाल है हमारे बच्चों का और एक से बड़ के एक सेवादार हैं, बगवान बहुत जादा खुशियां दे शावाश बच्चों किसी की जिंदगी बचाने से बड़ा पुन्य कोई नहीं होता और खाश करके इंसान नर सेवा, नारायन सेवा, ये हमारे धर्मों का नारा है, सो माले खुशी दे, बहुत ही आशिरा बच्चों अभी जो हमने का था, बड़े की पानी को कैसे ट्रीट किया जा सकते हैं, बड़े स्केल का आरो सिस्टम होता है, जो 3,000 TDS तक के खारे पानी को 500 TDS तक ले जाता है, जो खेती के लाइक बन जाता है, अपने खेतों में, सिर्सा में, एक्सपेरिमेंट के तोर पर लगाया हुआ है, ये है इस्राइल के टेकनोलजी है, तो ये क्वाल इनसान लेके बेजा है, तो बहुत आशिरा बच्चों, जो भी इस तरह की नॉलेज र नहीं, आप पुन्या सोचते हैं क्या, अब किसी को बकरा चत्रा मार के खिलाओगे तो आप क्या उसके भागीदार नहीं होगे, तो बिटिया, आप ऐसा नहीं करना चाहिए, उनकी बजाए आपने पैसा करज करना ही है, तो क्यो ना सुद्ध शाकाहारी उनको बोजन परोस कि आजो आज मेरी तरफ से ट्रीट है, फरी में खिलाती हूँ, वो कितना अच्छा होगा, अब बजाए उनकी नौनवेज का फीस बरते हैं, तो हमें लगता है वो ज्यादा बैस्थ है, इस तरह से आप करें बिटिया, आशिवार, आखरी परसन है जी, वैभाव और अगर आप कोई अंजाने में ऐसी जागी तो फिर वो आपको फैंखी देनी च्छाहिए, क्योंकि और जीवजन्तू ऐसे होते हैं, जिनका ये भोजन है, वहां पर फैंखी तीचिए, वह सári जीवजन्तू होते हैं, ति माशहरी अगर ऐसी कुई आपको कहीं पर वो रक्खे बैठे हैं, परशाद बन गया बेटा जी, आप परशाद ले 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 लेना, और यूट्यूब के मादेम से जो घरो में सुन रहे हैं, घर घर में, कल एक बिठिया ने बोला था पिता जी आप अप आगे, वो तो आपकी भावना है जी जुरूर आपकी भावना है तो जुरूर राम जी हम तो यहां बैठें वो जुरूर आपके घरों में चरन दिखाएंगे यह मालिक से दुआ प्रार्थना है और भोजन जो शाकाहरी है वो आप ले सकते हैं परशाद के रूम में सो सबको वाद आश्रवा बेटा चलो सिवादारों फिर आपके लिए